क्या रज़त को पता चल जाएगा लखी का पता? क्यों जिगर ने की लखी को भढ़काने की कोशिश? क्या जिगर का प्लान पढ़ जाएगा उसी पर उल्टा? सारप्लेस की सीरिल गुम है किसी के प्यार में की कहानी में आपको देखने को मिलने वाले हैं धेर सारे इंटरस्टिंग ट्विस्टेंटर्स जोहां आप देखेंगे कि सीरिल में होने वाले हैं कई सारे शोकिंग खुला से जिसके चलते शो में आपको देखने को मिलेगा भरपूर एंटर्टेइन्मेंट तरसल शो के अपकमिंग एपिसोड में आपको देखने को मिलने वाला है काफी ही हाई वोल्टेज रामा जहांपर भागिश्री करने वाली है लक्की को कॉल जिसके चलते हैं लक्की श्री को बार बार कॉल करने से साफ इंकार कर देगा ताकि रजट को उसके पते के बारे में पता ना चल पाए इसी दोरान वहाँ पर तारा आ जाएगी जिसके बाद तारा श्री को स्ट्रेस लेने के लिए साफ मना कर देगी और साथ ही उसे लक्की के पते के बारे में बता देगी लेकिन वहीं दूसरी और लकी रजत की डर से काफी ही घबराया हुआ होता है ऐसे में जब उसके घर की बैल बच्टी है तो लकी डर की कारण घर में ही कहीं जाकर छिप जाएगा वहीं उसका दो संकेज जब दर्वाजा खोलेगा तो उसे वहाँ पर जिगर दिखेगा इसके बाद वो लकी को आवास देगा तो लकी जिगर को वहाँ देखकर गुस्से में आग बबूला हो जाएगा ऐसे में जिगर मौकी का फायदा उठाते हुए लकी को रजत के खिलाब उकसाने की कोशिश करता हुआ नजर आएगा जिसे सुनने के बाद लकी काफी ही गुस्से में आ जाता है और जब वो जिगर को वहाँ से जाने के लिए कहता है तो जिगर उससे सवी के बारे में बात करना शुरू करतेगा और इसी दौरान वहाँ पर रजट की एंट्री हो जाएगी जिसे देखकर लकी और जिगर दोनों के पैरो तले समीन खिसक चाएगी ऐसे में रज़त जिकर को खूब खरी-खोटी सुनाते हुए नजर आएगा और साथ ही उसे वहां से जाने के लिए भी कहता हुआ नजर आने वाला है वहीं फिर रज़त लखी को उसकी गलतियों के लिए उसे मारना शुरू कर देगा जहां चलते रज़त लखी को पुलिस के हवाले नहीं करता और फिर वहीं सवी का दिल टूट जाएगा लेकिन इसी के साथ ही आपको बता दें कि शो की अपकमिंग प्रोमो में आपको देखने को मिलने वाला है काफी ही जबरदस ट्विस्ट यहां क्योंकि सवी को ईशा की एक्सि होगा कि क्या जिगर की इस हरकत के बाद तारा भी छोड़ देगी उसका साथ या फिर करेगी एक बार फिर से उस पर भरुसा क्या रज़त डालेगा जिगर को सलाखों के पीछे क्या होगा आगी शो मेंने आई यह हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं इस सीजल से जोड़ी इस खबरों को जानने के लिए फॉलो और स्प्सक्राइब करें इंस्टाफीद को